हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल Soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज मैं आपको 498A पे बहुत कुछ बताने वाला हूं। दोस्तों कल मेरे को एक कॉल आई, मेरे एक परिचित हैं हैदराबाद से, और आप लोग विश्वास नहीं करेंगे, जैसे मैंने फ़ोन उठाया उन्होंने एकदम से रोना स्टार्ट कर दिया। हालत ऐसी थी कि मैं आपको बयान नहीं कर सकता, प्राइवेसी का मैटर है, वरना वो रिकॉर्डिंग करके मैं आपको यहाँ सुना देता, लेकिन हम लोग रिकॉर्डिंग नहीं करते हैं। और दूसरा ऐसा कोई चाहेगा भी नहीं कि पब्लिकली इस तरह से दिखाया जाए, लेकिन मैं आपको बता सकता हूँ कि भाई इस तरह की हालत थी उनकी। लास्ट मुझे कहा कि भाई मैं एक सुसाइड नोट लिख करके रख के जाना चाहता हूँ। इवन वो वाली हालत जो हो जाती है ना, जब आदमी को कुछ समझ नहीं आता और वो अपना सिर दीवार पे पटकता है, बिल्कुल वो वाली हालत थी। तब मैंने उन्हें काफ़ी कुछ समझाया, बताया कि भाई कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको फाइट करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो बोले कि बहुत हैरेसमेंट कर दिया। अब देखिए किया दया कुछ है नहीं, दुनिया भर के एलिगेशंस और माता पिता सब इन्वॉल्व, करियर खराब हो रहा है, मेंटल पीस चली गई है, पैसा खराब हो रहा है, जाहिर सी बात है कितना फ्रस्ट्रेशन होता है, हर कोई झेल नहीं पाता। बहुत सारे लोग झेल लेते हैं, बहुत सारे लोग घिस जाते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो टूट जाते हैं। दोस्तों 498A का जो जाल है कुछ ऐसा ही है। अगर ये 498A का जाल समय से और स्ट्रेटेजी के साथ ना काटा जाए तो ये आगे जाके आपके लिए फंदा बन जाता है। इवन ऐसे मामलों पर भी मैंने वीडियो बनाया है जहां पर 498A के झूठे मामलों में भी लड़के को सजा हो गई। 101% झूठा मामला, जो कि खुद कोई एविडेंस उसमें नहीं है, कुछ नहीं है, सारा पूरा जजमेंट और सब कुछ मैंने बहुत डिटेल्ड वीडियोस पे बनाई थी, लेकिन लड़के को 498 में लोअर कोर्ट ने सजा कर दी, अपील में अभी वो मामला चल रहा है। अब दोस्तों इस तरह की चीजें होती है, तो इनिशियली अगर आपने इसको सही तरीके से हैंडल नहीं किया तो बाद में कुछ भी हो सकता है। यहाँ आप डेफिनेट कुछ नहीं कह सकते कि क्या होना है। हम लोग आपको कॉन्फिडेंस देते हैं वो इसलिए ताकि आप लोग फाइट कर सके, लेकिन इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि 498 को आप बिल्कुल लाइटली लेके चले तो कुछ है ही नहीं। देखिए जजमेंट का टाइम आता है अगर ट्रायल चल रहा है, और जजमेंट के टाइम पे हमें किसी भी मामले को, चाहे वो कैसा ही क्यों ना हो, लाइटली नहीं लेना चाहिए। अब 498 का मामला जब दर्ज होता है उस समय पे बहुत ज़्यादा लड़के पे प्रेशर होता है, स्पेशली अगर लड़के को इस फील्ड के बारे में कुछ पता नहीं है तो उसको ये समझ में नहीं आता है कि अब मैं 10 लोगों के पास जा रहा हूं तो कौन सही कह रहा कौन गलत कह रहा। देखिए ये जिनकी बात मैंने आपको बताई कि इनका ऐसा हाल था कल फोन पे, इनके साथ भी कुछ ऐसा ही था। इसलिए मैं आपको कहूंगा कि देखो ज़्यादा भागने दौड़ने की जरूरत नहीं है। ठीक है, फर्स्ट के साथ सेकंड ओपिनियन आप ले सकते हो, सेकंड के साथ थर्ड ले सकते हो, लेकिन बहुत ज़्यादा ज्ञान भी कई बार हानि का कारण बनता है। यानी कुल मिला के मेरा कहने का मतलब है कि आप 10 लोगों से बात कर रहे हैं कि सर मैं क्या करूं, सर जी आप बताओ मैं क्या करूं, सर जी आप बताओ मैं क्या करूं, फिर उसके बाद आपने गूगल पे भी 50 आर्टिकल पढ़ लिए, तो इसमें क्या होगा, केवल आप परेशान होंगे, आपकी मानसिक शांति खत्म हो जाएगी, आपको पता नहीं चलेगा कि क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है। उसका कारण है, आप बोलते हैं सर हर एक आदमी अलग बता रहा है, बिल्कुल बताएगा, क्योंकि गलत कोई नहीं, लेकिन सबका एक्सपीरियंस सबका अनुभव अपना अलग अलग है, तो आपके साथ जो भी शेयर करेगा वो अपना अनुभव शेयर करेगा। अब आप परेशान क्या हो कि एक का अनुभव अलग है, दूसरे का अलग है, तीसरे का अलग है, 10 लोग से बात करी, 10 तरह की चीजें सामने आ गई, फिर आर्टिकल्स पढ़े, वहां पर उतनी ज्यादा प्रैक्टिकल चीजें नहीं मिल पाई, मान ऑब्वियसली जो लॉ है वो लिखा हुआ आपको मिलेगा, फिर आप उसको पकड़ के बैठ गए। बहुत सारे लॉ है जिनका इंप्लीमेंटेशन हो ही नहीं पाता।
तो यानी बहुत सारे ऐसे ब्लंडर्स हैं बीच में जिनमें आप उलझ करके रह जाते हो और अपने आप को मेंटली डिस्टर्ब कर लेते हो। तो मेरे हिसाब से ज़्यादा बेहतर यह है कि जब भी कुछ ऐसा होता है तो आप पहले डिसाइड कीजिए कि आपको किससे एडवाइस लेना है, आपके कौन से वकील साहब है जिनसे आपको जाके मिलना है। दो चार लोगों से आप मिल लीजिए, उतना सफिशिएंट है, बहुत ज़्यादा आपको उलझने की आवश्यकता नहीं है। अब जब आपकी एफआईआर दर्ज हो गई, उस एफआईआर में सबसे पहले आप ये देखें कि कौन-कौन लोग ऐसे हैं जिन पर बहुत ही माइल्ड एलिगेशन है, जिन पर बहुत जनरल एलिगेशन है, जिनमें आपको लगता है कि कुछ दम नहीं है। ऐसे जो भी नाम है उन सबको आप पुलिस के हाथों से हटाने का प्रयास करें और ऐसे जो भी धाराएं जो बिना मतलब लगाई गई हैं, जिनका कोई एविडेंस नहीं है, उनको भी पुलिस के हैंड पे हटाने की कोशिश करें। मैक्सिमम टाइम यही होता है कि पुलिस के हैंड पे ही बहुत सारे नाम और कुछ धाराएं हट जाती हैं। लास्ट में लड़का या हो सकता है कोई और जिस पे स्पेसिफिक एलिगेशन हो उसका नाम रह जाता है। जब इतना काम आप कर लोगे फिर सेकंड स्टेप आपको लेना है कि आपको इसके लिए क्वेश्चनिंग में जाना है। क्वेश्चनिंग का एक ऑप्शन आपके पास है तो बिल्कुल ट्राई करना चाहिए, हो या ना हो, लेकिन अपने लक को जरूर आजमाना चाहिए। दूसरा दोस्तों इसी प्रकार से डीवी का मामला होता है। डीवी का अगर झूठा मामला आपके ऊपर दर्ज है, उसमें आपके बहुत सारे लोगों के नाम इन्वॉल्व हैं, तो उसमें आपको मेरे हिसाब से परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि जितने भी लोगों के नाम है उनके ऊपर कोई बर्डन तो है नहीं, सारा बर्डन तो husband के ऊपर ही है। उनको केवल कोर्ट में जाना है, वो भी ऐसा नहीं है कि हर डेट पे ही जाना है, आपके वकील साहब मैनेज कर सकते हैं, लीगली मैनेज हो जाता है, एग्जेम्पशन एप्लीकेशन लग जाती है अगर वो लोग नहीं जा सकते हैं, दूर रहते हैं तो केवल आपको हैंडल करना होता है। और अगर डीवी में भी आपको लगता है कि कोई डोमेस्टिक वायलेंस की घटना ही नहीं है, कोई एविडेंस ही नहीं है, तो आप डीवी के क्वेश्चनिंग में भी जा सकते हैं। तो आपको कुल मिलाकर के स्ट्रेटेजिकल खेलना है, अपने माइंड को शांत रखना है। प्रॉब्लम ये आ जाती है आप माइंड को डिस्टर्ब करके बैठ जाते हैं। देखिए माइंड छोटा सा कुछ पॉइंट का यहाँ खोपड़ी के अंदर होता है, उस पर थोड़ा ज्यादा प्रेशर डालेंगे तो वो अपना जो बैलेंस है वो खो देगा, अपना बैलेंस खो देगा तो उससे केवल आप परेशान होंगे, आपके मन में बुरे विचार आएंगे, आपको ऐसा लगेगा मैं बहुत ज्यादा फंस गया हूं। लेकिन अगर आप समझें वो जो छोटा सा ब्रेन है उस पर आपको ज्यादा जोर नहीं डालना है, इन चीजों को सीरियसली और बहुत शांति के साथ लेना है। जब भी आपके ऊपर कोई मामला होता है आप आराम से शांति में बैठ जाओ, ये ना हो कि घर में आप लड़ाई झगड़े कर रहे हो। ऐसा भी देखने में आता है कि एफआईआर हो गई, घर पे डिस्कशन चल रहा है और परिवार के मेंबर से आपस में लड़ने लगते हैं किसी बात को लेकर के, तो ऐसा करने से तो आप और शांति भंग कर रहे हो अपनी। तो बिल्कुल साइलेंटली आराम से उस एफआईआर को, पर्टिकुलर चीज को लेकर के घर में बैठ जाओ, फिर सोचो कि हमें क्या करना है और सोच करके रास्ता निकालो कि हमें इस रास्ते पर चलना है, और एक बार निर्णय ले लिया इस रास्ते पे चलना है तो फिर उसी रास्ते पे चलना है। बार बार अपने माइंड को तब्दील मत करो, जो होगा देख लेंगे। हर पांच मिनट में आपका दिमाग बदल जाता है तो फिर ऐसे लोग परेशानी झेलते हैं। बहुत सारे लोग होते हैं सर हम divorce केस फाइल करें, अब हमने divorce केस बनाया, फाइल करने लगे, सर अभी रुक जाओ, अभी मेरा माइंड ऐसा कह रहा है कुछ समय रुक जाते हैं, ठीक है जी रुक गए, कुछ समय बाद फिर कुछ और मन में विचार आ गया, अब ऐसा कर लेते हैं, अब ऐसा कर लेते हैं, मतलब हर कुछ कुछ समय के बाद उनका दिमाग चेंज होता रहता है कुछ कुछ चीजें देख करके। ये देखिए इस लाइन में बिल्कुल भी सही नहीं है, इस लाइन पे गलती का परिणाम भुगतना पड़ता है, कोई भी स्टेप बैक जैसी चीज नहीं होती।
इसलिए आप जो कर रहे हो बहुत ही सोच विचार के करना है और इनिशियल लेवल पे ही सही स्टेप लेकर के जो भी ये झूठे केसेज हैं इनकी भूमिका आपको तय कर लेनी है कि इनको आपको आगे कैसे फाइट करना है और मेंटली खुद को प्रिपेयर रखना है कि ठीक है दो तीन केस का जो पैकेज आता है इसको डील करना ही करना है, है ना। और वापसी हमें क्या करना है वो भी हमारी रणनीति होनी चाहिए। घबरा के डर के बैठ जाएंगे तो बड़ा मुश्किल है, डरने से कोई भी सॉल्यूशन नहीं निकलता। यहाँ पर ऐसा होता है कई बार हमारे बहुत बिलव्ड पर्सन होते हैं, उनको कोई बीमारी हो जाती है तो हम क्या करते हैं, हम रोने बैठ जाते हैं कि एक जगह पे हम उनको लेकर के जाते हैं, ट्रीटमेंट कराते हैं उनको और अपनी तरफ से पूरी पूरी कोशिश करते हैं अच्छे से अच्छा ट्रीटमेंट दिला करके उनकी जान बचाने की, बाकी ईश्वर के हाथ में। लेकिन जब लिटिगेशन की बात आती है हम बुरी तरह से फंस जाते हैं, उस समय पे हम कोशिश भी नहीं करना चाहते हैं, हम सोचते हैं हम अपनी जान दे दें। तो सोचिए कितना गलत स्टेप होगा, कितनी गलत चीज है और एक कायरता भरा कदम है कि हमारी जीवन में कोई प्रॉब्लम आती है तो हम अपनी जान दे देंगे। क्या सॉल्यूशन है? ध्यान रखें, अगर आप ऐसा करते हैं या ऐसा करने के बारे में सोचते भी हैं तो आपके पूरे जीवन पे लानत होगी। ये वो लोग करते हैं जिनकी भुजाओं में दम नहीं, जिनकी सोच में दम नहीं। अदरवाइज जीवन में कैसी भी परिस्थिति आती है आदमी को लड़ना ही पड़ता है। यही हम अपने बच्चों को समझाते हैं और यही एज ए फैमिली मैं आप लोगों को समझा रहा हूं, जिनके साथ भी ऐसा है उनको फाइट करना पड़ेगा गलत चीजों के खिलाफ, चाहे वो लिटिगेशन से संबंधित हो या कुछ और। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.